राजनीति विज्ञान के अभ्यास प्रश्न पत्र की श्रृंखला में हम लोग पचहत्तरवां प्रश्न पत्र हल कर रहे थे। इस प्रश्न पत्र के पहले भाग में हमने एक से लेकर पच्चीस तक के प्रश्नों का अध्ययन किया। अब हम छब्बीस से लेकर पचास तक के प्रश्नों का अध्ययन करेंगे। छब्बीसवां प्रश्न है, राष्ट्रपति का चुनाव निम्न में से किसके द्वारा संचालित किया जाता है? इसके विकल्प हैं लोकसभा के स्पीकर के द्वारा, प्रधानमंत्री कार्यालय के द्वारा, संसदीय कार्य के मंत्री द्वारा, चौथा है भारत के निर्वाचन आयोग द्वारा। इसका सही उत्तर है भारत के निर्वाचन आयोग द्वारा। भारत में राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, लोकसभा और राज्यसभा के चुनाव भारत की निर्वाचन आयोग द्वारा संपादित किए जाते हैं। वहीं जो राज्यों के त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव होते हैं उन्हें राज्य निर्वाचन आयोग द्वारा संपादित किया जाता है। सत्ताईसवां प्रश्न है, भारत में मताधिकार और निर्वाचित होने का अधिकार है। इसके विकल्प हैं संवैधानिक अधिकार, मूल अधिकार, विधिक अधिकार। चौथा है इनमें से कोई नहीं। भारत में मताधिकार और निर्वाचित होने का अधिकार एक लीगल अधिकार यानी कि विधिक अधिकार है। यहाँ पर विकल्प ग सही है। अट्ठाईसवां प्रश्न है, सही मिलान कीजिए। यहाँ पर हमें कुछ सिद्धांत दिए हैं और उनका विचारकों के साथ सही मिलान करना है। पहला है एफ डब्ल्यू टेलर, दूसरा नाम है हर्बर्ट साइमन, तीसरा नाम है एल्टन मेयो, चौथा नाम है एफ डब्ल्यू रिक्स। और उधर जो सिद्धांत हैं वैज्ञानिक प्रबंधन, पारिस्थितिकी उपागम, हॉथॉर्न परीक्षण, निर्णयन सिद्धांत हैं। जब हम टेलर की बात करते हैं तो टेलर ने लोक प्रशासन में वैज्ञानिक प्रबंधन को दिया है और उन्हें वैज्ञानिक प्रबंधन का जन्मदाता यानी कि साइंटिफिक मैनेजमेंट थ्योरी का जन्मदाता कहा जाता है। हर्बर्ट साइमन ने डिसीजन मेकिंग थ्योरी यानी कि निर्णय सिद्धांत दिया है। वही एल्टन मेयो ने हॉथॉर्न परीक्षण किए हैं और एफ डब्ल्यू रिक्स का संबंध पारिस्थितिकी उपागम यानी कि इकोलॉजिकल अप्रोच से है। इस तरह से ए का मिलान यानी कि F W Riggs, F W Taylor का मिलान वैज्ञानिक प्रबंधन से, एच साइमन हर्बर्ट साइमन का मिलान निर्णयन सिद्धांत से, एल्टन मेयो का मिलान हॉथॉर्न परीक्षण से और एफ डब्ल्यू रिक्स का मिलान पारिस्थितिकी उपागम से करना है। एक चार तीन दो इसका सही उत्तर है, यानी कि पहला विकल्प इसका सही है। उनतीसवां प्रश्न है, दिनेश गोस्वामी समिति का संबंध था। इसके विकल्प हैं, पहला है चकमा समस्या से, दूसरा है निर्वाचन सुधारों से, तीसरा है बैंकों के राष्ट्रीयकरण की समाप्ति से, चौथा है पूर्वोत्तर में उपद्रव समाप्त करने के उपायों से। दिनेश गोस्वामी समिति जो कि वर्ष उन्नीस सौ नब्बे में आई थी। इसका संबंध निर्वाचन सुधार यानी कि इलेक्शन रिफॉर्म से है। यहाँ पर विकल्प ख निर्वाचन सुधारों से सही है। व्याख्या में इसको देख सकते हैं कि यह समिति 1990 में बनी थी। तीसवां प्रश्न है, संसद तथा राज्य विधानमंडलों के स्वतंत्र तथा निष्पक्ष चुनाव कराने की शक्तियाँ एक स्वतंत्र इकाई अर्थात निर्वाचन आयोग को दी गई है। इसका कारण दिया है, निर्वाचन आयुक्तों को पद से हटाने का अधिकार कार्यपालिका के पास है। जब हम इन दोनों कथन और कारणों को पढ़ते हैं तो कथन और कारण दोनों सही हैं, क्योंकि संसद और राज्य विधानमंडलों के स्वतंत्र तथा निष्पक्ष चुनाव चुनाव कराने की शक्तियाँ एक स्वतंत्र इकाई निर्वाचन आयोग को दी गई है। भारतीय संविधान का अनुच्छेद 324 में जो है निर्वाचन आयोग की व्यवस्था की गई है। वहीं निर्वाचन आयुक्तों को पद से हटाने का अधिकार कार्यपालिका के पास है। यह भी कथन ठीक है। भारत में जो चुनाव आयोग है वह बहुसदस्यीय है। यहाँ पर एक मुख्य चुनाव आयुक्त और दो अन्य चुनाव आयुक्त है, लेकिन जो कारण है वह कथन की व्याख्या नहीं कर रहा है। इसलिए इस प्रश्न का उत्तर ए तथा आर दोनों सही हैं तथा आर एक ही सही व्याख्या नहीं कर रहा है, यानी कि विकल्प ख सही होगा। अगला प्रश्न है, अतिकल्पना के आविष्कार के रूप में प्राकृतिक अधिकारों को किसने दोषी पाया? इसके विकल्प हैं Locke, Bentham, Rousseau, J S Mill. इसका सही उत्तर है जेरेमी बेंथम। जेरेमी बेंथम ने प्राकृतिक अधिकारों की आलोचना की थी। यहाँ पर विकल्प ख बेंथम सही है। बत्तीसवां प्रश्न है, निम्नांकित में से कौन यथार्थवादी संप्रदाय के साथ संबंधित नहीं है? यानी कि हमें बताना है कि किस विचारक का संबंध यथार्थवाद यानी कि रियलिज्म से नहीं है। इसके विकल्प हैं Max Weber, Edward H Carr, Hans J Morgenthau, Aldous Huxley. जब हम Max Weber, E H Carr, Hans J Morgenthau को देखते हैं तो ये तीनों ही विचारक यथार्थवादी संप्रदाय से हैं, जबकि एल्डो हक्सले आदर्शवादी विचारक हैं। यानी कि यहाँ पर विकल्प घ इसका सही उत्तर है। तैंतीसवां प्रश्न है, पूंजीवादी व्यवस्था के अंदर एक व्यक्ति की स्वतंत्रता को बचाने के लिए छुटपुट समायोजनों के सुझाव किस सिद्धांत ने दिए? यानी कि वह कौन सा सिद्धांत है जो पूंजीवादी व्यवस्था का समर्थक है और व्यक्ति की स्वतंत्रता को प्रमुखता देता है? इसके विकल्प हैं प्रक्रियात्मकवाद यानी कि फंक्शनलिज्म, दूसरा है व्यवस्था का सिद्धांत यानी कि सिस्टम थ्योरी, तीसरा है उदारवादी व्यक्ति सिद्धांत यानी कि लिबरल थ्योरी, और चौथा है सामाजिक संविदा सिद्धांत यानी कि सोशल कॉन्ट्रैक्ट थ्योरी। जब हम पूंजीवादी व्यवस्था को पढ़ते हैं तो पूंजीवादी व्यवस्था का समर्थक उदारवादी व्यक्तिवादी विचारक होते हैं, इसलिए यहाँ पर विकल्प गौ उदारवादी व्यक्ति सिद्धांत पूंजीवादी व्यवस्था के अंदर एक व्यक्ति की स्वतंत्रता को बचाने के लिए छुटपुट समायोजन के सुझाव देते हैं, यानी कि यहाँ पर विकल्प गौ उदारवादी व्यक्ति सिद्धांत सही है। चौंतीसवां प्रश्न है, सही मिलान कीजिए। यहाँ पर उपागम दिए हैं और संबंधित विचारकों के नाम हैं। पहला है Morton Kaplan, Karl Dice, Richard C Snyder, H W Brook एवं बर्टन सेफाइन, और फिर नाम है हंस जे मार्गेंथाऊ का। और जो उपागम दिए हैं यथार्थवादी उपागम, निर्णयन उपागम, संप्रेषण उपागम, व्यवस्था उपागम। जब हम मॉर्टन कैप्लॉन को देखते हैं, कैप्लॉन ने सिस्टम अप्रोच यानी कि व्यवस्था उपागम का समर्थन किया है। वहीं कार्ल डाइस का संबंध संप्रेषण उपागम कम्युनिकेशन अप्रोच से है। Richard C Snyder, H W Book Brook एवं बर्टन शेफाइन का संबंध निर्णय सिद्धांत से है। वहीं हंस जे मार्गेंथाउ यथार्थवादी यानी कि रियलिज्म उपागम से संबंधित है। इसलिए इस प्रश्न का उत्तर ए यानी कि मॉर्टन कैप्लन का मिलान चौथे से व्यवस्था उपागम से करना है, कार्ल डाइस का मिलान संप्रेषण उपागम से करना है, Richard D C Snyder, H W Brook एवं बर्टन शेफाइन का मिलान निर्णय सिद्धांत से करना है और हंस जे मार्गेंथाउ का यथार्थवादी उपागम से करना है। इस तरह से इस प्रश्न का उत्तर चार तीन दो एक है। चार तीन दो एक सही उत्तर है। पैंतीसवां प्रश्न है, जॉन ऑस्टिन के द्वारा प्रतिपादित प्रभुसत्ता सिद्धांत को कहा जाता है। इसके विकल्प हैं प्रत्ययवादी सिद्धांत, एकलवादी सिद्धांत, बहुलवादी सिद्धांत, लोकप्रिय प्रभुसत्ता सिद्धांत। जॉन ऑस्टिन ने जो संप्रभुता या प्रभुसत्ता का सिद्धांत दिया है उसे हम एकलवादी सिद्धांत कहते हैं। यहाँ पर विकल्प ख सही है। छत्तीसवां प्रश्न है, निम्न में से कौन विकेंद्रीकृत समाजवाद के प्रबल समर्थक थे? यानी कि वह कौन सा विचारक है जो डिसेंट्रलाइज्ड सोशलिज्म का समर्थक था? इसके विकल्प हैं जयप्रकाश नारायण, आचार्य विनोबा भावे, डॉक्टर राम मनोहर लोहिया, आचार्य नरेंद्र देव। इन सभी में से डॉक्टर राम मनोहर लोहिया विकेंद्रीकृत समाज यानी कि डिसेंट्रलाइज्ड सोशलिज्म के प्रबल समर्थक थे। यानी कि विकल्प गौ डॉक्टर राम मनोहर लोहिया सही उत्तर है।
सैंतीसवां प्रश्न है, समाजवादी राज्य को निम्न में से किस रूप में समझते हैं? यानी कि राज्य को समाजवादी किस रूप में मानते हैं, हमें वो बताना है। पहला है, राज्य एक आवश्यक बुराई है। दूसरा है, राज्य अनावश्यक बुराई है। तीसरा है, राज्य कल्याणकारी संस्था है। चौथा है, राज्य एक अच्छी संस्था है। जब हम समाजवादियों को देखते हैं तो समाजवादियों ने राज्य को एक अच्छी संस्था माना है। वहीं उदारवादी राज्य को आवश्यक बुराई मानते हैं और अराजकतावादी राज्य को अनावश्यक बुराई मानते हैं। यानी कि यहाँ पर विकल्प घ, राज्य एक अच्छी संस्था है, सही उत्तर है। अड़तीसवां प्रश्न है, किसने कहा कि लोक कल्याणकारी राज्य वह है जो अपने नागरिकों के लिए सामाजिक सेवाएं प्रदान करता है? इसके विकल्प हैं कांट, मैकाइवर, अब्राहम, लास्की। इसका सही उत्तर है लास्की। लास्की ने कहा लोक कल्याणकारी राज्य वह है जो अपने नागरिकों के लिए सामाजिक सेवाएं प्रदान करता है। इसका सही उत्तर है लास्की। उनतालीसवां प्रश्न है, मूल्य तटस्थता निम्न में से किसकी विशेषता है? यानी कि वह कौन सा वाद है जो मूल्य तटस्थता यानी कि वैल्यू न्यूट्रलिटी पर काम करता है? इसके विकल्प हैं अराजकतावादियों की, व्यवहारवादियों की, मार्क्सवादियों की, बहुलवादियों की। इसका सही उत्तर है व्यवहारवादी। व्यवहारवादी डेविड ईस्टन ने मूल्य तटस्थता को प्राथमिकता दी। उन्होंने जब व्यवहारवाद की आठ विशेषताएं बताई थी, उनमें वह मूल्य तटस्थता को भी प्राथमिकता देते हैं। अगला प्रश्न है, राजनीतिक अधिकारों में किसे सम्मिलित नहीं करते? यानी कि जब हम पॉलिटिकल राइट्स की बात करते हैं तो पॉलिटिकल राइट्स में क्या सम्मिलित नहीं है? पहला है मतदान करना, दूसरा है काम पाना, तीसरा है सरकार का विरोध करना, चौथा है निर्वाचित करना। राजनीतिक अधिकारों में मतदान करना, सरकार का विरोध करना, निर्वाचित होना, ये सभी राजनीतिक अधिकारों में शामिल हैं, लेकिन काम पाना यह राजनीतिक अधिकार में शामिल नहीं है। चालीसवां प्रश्न है, जॉन रॉल्स ने अपने न्याय सिद्धांत को क्या संज्ञा दी है? इसके विकल्प हैं वितरणात्मक न्याय, सर्वसुलभ न्याय, प्रत्यात्मक न्याय, शुद्ध प्रक्रियात्मक न्याय। जब हम जॉन रॉल्स के जस्टिस थ्योरी को पढ़ते हैं तो उन्होंने अपने न्याय को शुद्ध प्रक्रियात्मक न्याय यानी कि प्योर प्रोसीजरल जस्टिस कहा है, यानी कि यहाँ पर विकल्प घ शुद्ध प्रक्रियात्मक न्याय सही है।
इकतालीसवां प्रश्न है, जॉन लॉक के अनुसार प्राकृतिक अवस्था में मनुष्य की स्थिति है। पहला है, मनुष्य एक भला व्यक्ति था। दूसरा है, मनुष्य एक विवेक युक्त प्राणी था। तीसरा है, मनुष्य एक बर्बर प्रकार का प्राणी था। चौथा है, मनुष्य एक स्वार्थी प्रकृति का प्राणी था। जॉन लॉक ने प्राकृतिक अवस्था में मनुष्य को एक विवेक युक्त प्राणी माना, यानी कि यहाँ पर विकल्प खो मनुष्य एक विवेक युक्त प्राणी था, सही उत्तर है। बयालीसवां प्रश्न है, शक्ति की अवधारणा सर्वप्रथम किसने दी, यानी कि कौन सा विचारक सर्वप्रथम शक्ति की बात करता है? इसके विकल्प हैं Machiavelli, Karl Marx, Lasswell, John Locke. इसका सही उत्तर है मैकियावली। मैकियावली ने सर्वप्रथम शक्ति की बात की। अगला प्रश्न है, इतिहास कुलीन वर्गों का शमशान है, यह कथन किस राजनीतिक विचारक से संबंधित है? इसके विकल्प हैं जे शुम्पीटर यानी कि जोसेफ शुम्पीटर, दूसरा है कार्ल पॉपर, तीसरा है जे मोस्का, चौथा है विल्फ्रेडो पेरेटो। अभिजनवादी विचारक विल्फ्रेडो पेरेटो ने कहा कि इतिहास कुलीन वर्गों का शमशान है। चौवालीसवां प्रश्न है, न्यायिक सक्रियता का अर्थ है, यानी कि जुडिशियल एक्टिविटी का क्या अर्थ है? इसके विकल्प हैं न्यायपालिका द्वारा विधायिका के कार्यों को ग्रहण करना, दूसरा है न्यायपालिका द्वारा प्रशासनिक कार्यों को ग्रहण करना, तो तीसरा है न्यायपालिका द्वारा कार्यपालिका को ग्रहण करना, घ है इनमें से कोई नहीं। जब हम इन विकल्पों को देखते हैं तो न्यायपालिका द्वारा विधायिका के कार्यों को ग्रहण करना या न्यायपालिका द्वारा प्रशासनिक और कार्यपालिका को ग्रहण करना ये न्यायिक सक्रियता नहीं है। न्यायिक सक्रियता का अर्थ होता है न्यायपालिका का सक्रिय होकर कार्य करना। जब जब हम जनहित याचिका की बात करते हैं, जनहित याचिका के तहत न्यायपालिका देश में होने वाली किसी भी घटना को पत्र के माध्यम से, समाचारों के माध्यम से या स्व विवेक से उस घटना पर अपना काम करती है, यानी कि सक्रिय होकर अपने निर्णय सुनाती है, तो इसे हम न्यायिक सक्रियता कहते हैं। यानी कि यहाँ पर विकल्प घ इनमें से कोई नहीं सही है। पैंतालीसवां प्रश्न है, राज्य के नीति निर्देशक तत्वों का उद्देश्य एक आर्थिक प्रजातंत्र की स्थापना करना है, संविधान सभा में यह किसने कहा था? इसके विकल्प हैं doctor Bhimrao Ambedkar, doctor Pandit Nehru, doctor Radhakrishnan, doctor Rajendra Prasad. इसका सही उत्तर है डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। भीमराव अंबेडकर ने राज्य के नीति निर्देशक तत्व यानी कि भाग चार में जो अनुच्छेद छत्तीस से इक्यावन तक के अनुच्छेद हैं, उन्हें एक आर्थिक प्रजातंत्र यानी कि इकोनॉमिक डेमोक्रेसी की स्थापना करने के लिए महत्वपूर्ण बताया और यही उनका उद्देश्य रखा था।
छियालीसवां प्रश्न है, भारतीय संविधान को वकीलों का स्वर्ग किसने कहा? यानी कि वह कौन सा विचारक है जो कहता है भारतीय संविधान वकीलों का स्वर्ग है? इसके विकल्प हैं A V Dicey, K C Wheare, Jennings, Jawaharlal Nehru. इसका सही उत्तर है जेनिंग्स। जेनिंग्स ने कहा था कि भारत का संविधान वकीलों का स्वर्ग है। सैतालीसवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा संघ सूची का विषय नहीं है? इसके विकल्प हैं विदेशी ऋण, डाकघर बचत बैंक, अंतर्राष्ट्रीय व्यापार, कृषि आय पर कर। जब हम भारतीय संविधान की सातवीं अनुसूची को देखते हैं तो उसमें संघ सूची, राज्य सूची और समवर्ती सूची के विषय हैं। संघ सूची पर केंद्र सरकार कानून बनाती है, राज्य सूची पर राज्य सरकारें कानून बनाती हैं और समवर्ती सूची पर संघ और राज्य दोनों कानून बनाते हैं। यहाँ पर विदेशी ऋण, डाकघर बचत बैंक और अंतर्राज्यीय व्यापार ये तीनों ही संघ सूची के विषय हैं, लेकिन कृषि आय पर कर यह राज्य सूची का विषय है। अड़चालीसवां प्रश्न है, संघ लोक सेवा आयोग के सदस्य कब तक अपने पद पर बने रहते हैं? इसके विकल्प हैं पैंसठ वर्ष की आयु तक, दूसरा है बासठ वर्ष की आयु तक, तीसरा है साठ वर्ष की आयु तक, चौथा है इनमें से कोई नहीं। संघ लोक सेवा आयोग के जो सदस्य हैं वे पैंसठ वर्ष की आयु तक अपने पद पर रहते हैं। इनमें वे पैंसठ वर्ष या छह वर्ष जो भी पहले हो तक अपने पद पर रहते हैं। उनपचासवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस अध्ययन समिति द्वारा पंचायती राज को संवैधानिक दर्जा देने की सिफारिश की गई? इसके विकल्प हैं बलवंत राय मेहता समिति, अशोक मेहता समिति, सरकारिया समिति, एल एम सिंघवी समिति। इसका सही उत्तर है एल एम सिंघवी समिति, जो कि उन्नीस सौ छियासी में आई थी। इसने पंचायती राज को संवैधानिक दर्जा देने की बात की थी। पचासवां प्रश्न है, यूरोपीय संघ में यूरो मुद्रा का प्रचलन कब शुरू हुआ? इसके विकल्प हैं एक जनवरी उन्नीस सौ अट्ठानबे, दूसरा है एक जनवरी उन्नीस सौ सत्तानबे, तीसरा है एक जनवरी उन्नीस सौ निन्यानबे, चौथा है एक जनवरी उन्नीस सौ छियानबे। इसका सही उत्तर है एक जनवरी उन्नीस सौ निन्यानबे। आज के इस प्रश्न पत्र में हमने 26 से लेकर 50 तक के प्रश्नों का अध्ययन किया। इसके पहले भाग में हमने एक से लेकर 25 तक के प्रश्नों का अध्ययन किया था। आप इसी तरह से हमारे चैनल पर बने रहें। हम आगे भी अन्य अभ्यास प्रश्न पत्रों का अध्ययन करेंगे। आज के इस प्रश्न पत्र में इतना ही। धन्यवाद।